जिसको स्टॉक मार्केट में अमीर और धनी बनना है दोस्तों 2024 तक दो साल के लिए कम से कम ये दो साल के लिए आपको ये स्टॉक रखना पड़ेगा। दो साल के लिए लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक का पोर्टफोलियो बना लीजिए। ग्यारह शेयर का पोर्टफोलियो दो साल के लिए 2024 तक इस स्टॉक को अगर रख लिए तो आपको अमीर और धनी बनने से कोई नहीं रोक सकता दोस्तों। हमारे सॉफ्टवेयर पे ये तीन महीना पहले से मैंने डाल कर रखा था और हमारे सॉफ्टवेयर पे आया है जो ग्यारह शेयर का पोर्टफोलियो बना लो, सिर्फ और सिर्फ दस हज़ार का ये पोर्टफोलियो दो साल के लिए आप लंबे समय तक के लिए अगर रखते हैं इन शेयरों को तो आपको 2024 में बहुत बड़ा बेनिफिट देगा। और 2024 तो बहुत दूर है, कम से कम दो साल के लिए अगर रखते हैं तो आप सोचे भी नहीं होंगे इस स्टॉक में आपको कितना बड़ा बेनिफिट दिया। चलिए हम बता दें कौन सा सेक्टर है, कौन सा स्टॉक है जो अभी कोई दस रुपया का है, कोई सौ रुपया का है, कोई डेढ़ सौ का है और कोई तीन सौ रुपया का है, कोई छः सौ रुपया का है। इस तरह दस रुपया से लेकर एक हज़ार के अंदर तक का ये स्टॉक दोस्तों, अगर आप दो साल के लिए अगर किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट कहीं भी करते हैं तो इतना बड़ा बेनिफिट नहीं देगा। Intraday Tech Mumbai M B A B K Singh की सॉफ्टवेयर पे आया है ग्यारह शेयर का पोर्टफोलियो बनाने का बहुत ही अच्छा मौका दो साल के लिए investment. Investment for two years of eleven stock to best buy for long term minimum two years. दो साल कम से कम अगर आप इस शेयर को रखते हैं और दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करके ग्यारह शेयर खरीद कर रखते हैं और ये पोर्टफोलियो बना लीजिए। और ग्यारह शेयर बनाने का इसलिए कहते हैं कि कभी कोई शेयर में अगर दो साल बाद आपको लगता है कि ज़्यादा बेनिफिट देगा या दो साल के बाद नहीं देगा, उसके बीच में ही अगर आप कम से कम हंड्रेड परसेंट के प्रॉफिट में होते तो ज़रूर सेल करके निकल जाइए और प्रॉफिट बुक करते रहिए। ये बहुत बड़ी स्ट्रेटेजी हम आपको बता रहे हैं और बहुत एनालिसिस करने के बाद आपके नए शेयर धारकों जो अभी अभी इसी महीने आए हैं दोस्तों, जो इसी महीने स्टॉक मार्केट में आए हैं और नए शेयर धारक हैं स्टॉक मार्केट में, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में जो डीमैट अकाउंट खोले हैं उनके लिए। और मेरा रिक्वेस्ट है कि कभी भी डीमैट अकाउंट खोलिए, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के पोर्टल में जाइए और एनएसई के जो अकाउंट डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट का जो पोर्टल है उसमें ही खोलिए। मेरा ये एडवाइस है, Intraday Tech Mumbai M B A B K Singh का एडवाइस है कि एन एस ई के पोर्टल पे ही आप अकाउंट अपना खोलिए ताकि आपको आपके इन्वेस्टमेंट अमाउंट और पोर्टफोलियो का अमाउंट और डीमेट अकाउंट का जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है सब सेम मिले, वरना आपको नुकसान होने से कोई नहीं बचा पाएगा। चलिए दोस्तों, पहले हम बात करें पोर्टफोलियो की। दस हज़ार का पोर्टफोलियो, दस हज़ार का पोर्टफोलियो, ग्यारह मल्टी बैगर स्टॉक दो साल के लिए। कौन कौन सा है? सबसे पहला नंबर आता है दोस्तों मेरा नेटवर्क पे, मेरे सॉफ्टवेयर पे, तेजस नेटवर्क। जी, ये कंपनी क्या करती है? ये कंपनी आपको टेलीकम्युनिकेशन में मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है और ये इक्विपमेंट का काम करती है, एक्सपोर्ट करती है कई देशों में। 5G network से बने इक्विपमेंट इसके प्रोडक्ट बनाती है। दूसरा दोस्तों बना बता दें हम आपको, टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा ये जो कंपनी है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जो 5G के सेक्टर में है और ये इन्फॉर IT sector का स्टॉक है, लेकिन ये 5G स्टॉक के में काम करती है और इसका काम है दोस्तों इंफॉर्मेशन टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में। और इसका है ये बहुत बड़े स्किल सेट माइंड जो है कंपनी का प्राइस बहुत ही बढ़िया है और ये 5G service in 5G service देती है। टेक महिंद्रा नहीं जानते तो जान लीजिए, टेक महिंद्रा ये 5G sector में भी काम करती है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो बोलते हैं, और इसके लिए ये बहुत बढ़िया स्टॉक है दोस्तों। जो भी प्राइस है हम नहीं जानते हैं कि कितना प्राइस है, लेकिन ये दो साल के लिए अगर रखते हैं। तीसरा stock Indus tower, Indus tower ये दोस्तों मैं बात बता रहा हूँ कि ये ग्रुप ऑफ कंपनीज जो आपको ये दो शेयरों में, सॉरी दो कंपनियों के साथ इस विलय हुआ है, इन दोनों के बीच बहुत बड़ा इसमें मर्ज हुआ है। इंडस टावर, इंडस टावर जो खड़ा इंडस जो टावर है उसमें Vodafone Idea PLC, Vodafone Idea PLC and Bharti Airtel formally रूप से ये आपको बहुत बड़ा ये इसमें इन्वेस्टमेंट कर दिया है। और कनाडियन, कनाडियन जो पेंशन फंड है उसमें भी ये बॉन्ड इसका निकला हुआ है और इसमें ये Hindustan Unilever, Hindustan Unilever H sector का जो है मोनोपोली इसमें किया है। Multi bagger stock Idea Intraday Tech Mumbai M B A B K Singh की है दोस्तों। चलिए हम बता दें और चौथा स्टॉक क्या है दोस्तों, वो भी हम आपको इस वीडियो में बना दें। Himachal, Himachal futuristic communication limited, जिसका शॉर्ट नाम है, आप जानते हैं, हमने एक साल पहले भी इसको एडवाइस किया था एच एफ सी एल, जब ये आपको छियालीस रुपया का स्टॉक था दोस्तों। जी हाँ, छियालीस रुपया का स्टॉक था तब हमने एडवाइस किया था। और ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है पांचवें स्टॉक की, सभी के गारंटी है, लेकिन इसका ये हमारे जो सॉफ्टवेयर पे आया है दोस्तों, भारती एयरटेल का नाम जो बहुत ही बड़ा स्टॉक, और ये एक हज़ार जैसे ही ये ऑन एयर हुआ फाइव जी, भारती एयरटेल को छोड़कर सभी स्टॉक आप देखना चाहेंगे तो ठीक है। उसके बाद एक आता है जियो। जियो जो इंडिया में सबसे जो रिलायंस इंडस्ट्रीज का है और ये leader of telecom telecom industries, leader of telecom industries में आता है जियो, जो फाइव जी सर्विस का रिलेटेड सर्विस देता है। और इसकी दो, दोस्तों इन, इन, इंटरनेट का जो काम है, जो इंटरनेट की इसकी सुविधा है, जियो रिलायंस इंडस्ट्रीज, मतलब कि इसकी स्टॉक का नाम क्या है, रिलायंस इंडस्ट्रीज। लेकिन एक ही चीज़ है दोस्तों, इसके नेटवर्क पूरे ऑल ओवर इंडिया में समुद्र से लेकर पहाड़ों तक काम नहीं करता है दोस्तों। जी हाँ, ये सबसे बड़ी इसमें जियो में एक चोर बाजारी क्या है, फाइव जी अगर आता है, फोर जी में देख लिया, थ्री जी में, टू जी में देख लिया, थ्री जी में देख लिया, फोर जी में भी देख रहा हूँ कि इसका नेटवर्क पहाड़ों पे काम नहीं करता है दोस्तों, समुद्र में काम नहीं करता है दोस्तों। ये सिर्फ और सिर्फ पब्लिक को पैसा लूटने का गुमराह कुछ ऐसे इसकी टेक्नोलॉजी है, जो कैसी टेक्निक है कि सिर्फ और सिर्फ जहाँ रहेंगे, जहाँ का सिम लिए रहेंगे वहीं पे काम करता है। और आप पहाड़ों पे चले गए तो इसका नेटवर्क नहीं, इसकी हर जगह टावर नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना जानता है। सबसे अच्छा नेटवर्क है पूरे इंडिया में, उसका नाम है भारती एयरटेल दोस्तों। इससे अच्छा कोई दुनिया में नेटवर्क नहीं है। तो फाइव जी के एडवाइस, फाइव जी का सिम लेने के लिए भी Intraday Tech M B A B K Singh advice करते हैं वो भारती एयरटेल का। Bharti Airtel is the biggest stock and very good excellent SIM card of five G network. चलिए बता दें, और मैंने नेटवर्क की बात किया, स्टॉक की बात रिलायंस इंडस्ट्रीज तो है ही, लेकिन नेटवर्क में सबसे सिर्फ और सिर्फ आप जहां हैं वहीं पे, और अगर रोमिंग में चले गए तो आपको चने चबाने पड़ते हैं, रोने आ, खून के आंसू रोना शुरू कर देंगे जो भी इसके कंज्यूमर हैं। नहीं विश्वास है तो आ जाओ जियो के कस्टमर केयर के जो एडवाइज़र हैं और हमारे पास हमारा सब कुछ है, इसमें नंबर है, मेल है, बताओ हम और हम बताते हैं। हम जाते हैं पूरे इंडिया घूमते हैं और मैं देखता हूँ, ये भी देखता हूँ कि कौन सा नेटवर्क काम करता है दोस्तों। ये एक जियो जो कंपनी है, ये रोमिंग में आपको लूटने का काम करता है।
वोडाफोन आइडिया सातवां स्टॉक है जो हम आपको हम तो इन्वेस्टमेंट के लिए बात कर रहे हैं, दो साल के इन्वेस्टमेंट के लिए बात कर रहे हैं, शेयर मार्केट की बात कर रहे हैं, ना कि हम नेटवर्क। लेकिन हम एक कंज्यूमर हैं इसलिए हम जानते हैं दोस्तों, कोई भी ऐसा नहीं है सिम कार्ड जिस कंपनी का हमारे पास नहीं है, तो सभी को मेरे बात है। लेकिन इसमें सबसे अच्छा मेरा रिस्पॉन्स और उसको मैं फाइव स्टार देता हूँ, भारती एयरटेल। चलिए दोस्तों, आठवां स्टॉक आईटीआई। जी हाँ, आईटीआई, आईटीआई जो बीएसएनएल और एमटीएनएल का, बीएसएनएल, एमटीएनएल और defence global territorial pandemic issue with China Indian government permit IDDI various. ITI के बारे में थोड़ा बता दूं दोस्तों, इसलिए कि ये पीएसयू का स्टॉक है। The company, the company is into telecom equipment, providing equipment to BSNL, MTNL and defense. Now since there had been global territorial and pandemic issue with China, the Indian government is promoting ITI for its various domestic telecom equipments predicaments. The company manufacturing 5G enabled devices so as the smoothing smoothen the test trial of 5G development. ये इसके स्टॉक बहुत बढ़िया है, इसको लेकर रखेंगे तो आपको बहुत बड़ा माल पल करेगा। दूसरा हमारे स्टॉक पे आए दोस्तों smart link holdings. Smart link holdings ये भी फाइव जी स्टॉक है। ये करती क्या है दोस्तों? It is a company dealing in the manufacturing, well trading and telecom equipment goods through and subsidiary Digigoli System Limited and Sinigra EMS Limited, Telesmart SCS Limited. The company has its plants located in Goa. The company manufacturing cabling and the networking devices helpful in developing 5G services, and the company's share price performance is last year has been positive with 52 weeks low of rupees 61.4 rupees and 52 weeks high 107.45. The company's current share price 19.8. The company is issuing outstanding shares through tender buyback route constant continuously since last 4 years. No brokerage houses give buy recommended for this stock. इस स्टॉक को कोई नहीं कर, कोई नहीं इसको करता है दोस्तों। और ये जो ब्रोकर मैं दलालों की बात करता हूँ ये बहुत ही खतरनाक है। चलिए दसवां स्टॉक वो भी लेकर रखने लायक है। ये गवर्नमेंट का स्टॉक है MTNL। This is a government company the providing tele telecom services in limited circle. MTNL has been granted permission to conduct 5G trial for developing the service communi Commercially G M T N L, ये आपको जितनी भी कंपनियां हैं उनके लिए ये सर्विस देती है और ये आपको five fifty two weeks low six point six eight rupees था और हाई ट्वेंटी फोर पॉइंट फोर। इसका हमने बहुत बड़ा वीडियो हमारा है, पिछला वीडियो जरूर देखिए और आपको लास्ट में मैं ज़रूर बोलूँगा दोस्तों, इसलिए कि इसमें तो हमने एक एक दिन में चार चार बार कमाई किया दोस्तों, महीने में चार बार ये हमको कमाई, इतना कमाई दिया, इतना हमें बेनिफिट दिया। और ये भी लास्ट तो कहावत है कि अंत भला तो सब भला। इस वीडियो में आपको ये स्टॉक स्टॉक का जो नाम बताने जा रहे हैं दोस्तों, हमारे चेहरे पे मुस्कान देखिए, क्योंकि हम इसकी पूरी जन्म कुंडली जानते हैं दोस्तों। हम सर्टिफिकेट नहीं दे सकते हैं, लेकिन हाँ इस स्टॉक को गारंटी दे के कहते हैं कि ये स्टॉक पाँच सौ रुपया का है दोस्तों, और इसलिए एक सौ पैंसठ रुपया से हम इसको देखते आ रहे हैं, तीन सौ दस रुपया तक गया था। और इसका नाम है दोस्तों S T L tech star light technology limited. ये भी फाइव जी सेक्टर का फाइबरिंग का काम करता है और इस स्टॉक को जरूर देखिएगा। इसलिए मैं अंतिम में दिया कि आपको हमेशा याद रखें, buy only buy for two years minimum. अगर आप इन्वेस्टर बनेंगे तो इन सारे के सारे शेयर आपको कमा के देंगे Intraday Tech में। इसलिए कि हमारा मकसद ही दोस्तों नए शेयरधारकों के लिए हम कभी भी कोई कमी नहीं होने देंगे और ना उसमें चूक होने देंगे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।